नमस्कार आप देख रहे हैं न्यूज नेटवर्क टूडे रीवा के सुभम पांडे में भारत की ओर से भूटान में 200 मीटर बोड में गोल्ड जीतने के बाद वर्ल्ड चैंपियंशिप में जोकी दुगई में होने वाली है उसमें भी गोल्ड जीतने का लक्ष रखता है रीवा सहर के लिए सुभम का गोल्ड किसी गौरव से कम नहीं फिलहाल सुभम भूटान में है खेलों की बात हो रिकॉर्ड की बात हो रीवा का नाम ना आए ऐसा हो नहीं सकता रीवा का एक लका पिछले दिनों खेल महाकूम में भूटान में 200 मीटर की दौड में गोल्ड जीतने के बात इन दिनों प्रच्या में है हम बात कर रहे हैं शुभम पांडे की सुभम पांडे रीवा के रहने वाले उन्होंने भूटान में भारत की ओर से दौड में भाग लिया एथलेटिक्स प्रत्योगिता में भाग लिया, 200 की दोड में वो दोडे, उन्होंने गोल जीता, अब शुभम दुबाई में होने वाले वर्ल्ड चेंपियंशिप में भी हिस्सा लेने की तैयारी कर रहे हैं, रीवा शहर के लिए कौरों की बात, रीवा शहर के एक लड़के ने जिस तरीके से भूटान में जाकर देश का नाम उचा किया, रीवा का नाम उचा किया, ये अपने आप में काफी बड़ी बात, अब शिवम पांडे दुबाई जा रहे हैं, फिलाल शिवम भूटान में मौ पीजे की तमाम तैयारिया उनकी पूरे किस तरीके से शिवं खेले किस तरीके से उनों ने तैयारियां की किस तरीके से उनका सेलेक्शन हुई तमाम बातों पर हमने इसकूल के प्राचार इसे बात की आई Democrats बताया मुकेश कुमार गुटा कि आपसे स्कूल चे एक बच्चा जो है दुबभई जा रहा है किसलिए जा रहा है कि लिए लिए बच्चा सुखम पंडे नाम हो फेल्ट क्लास का इस्ट्वर्ण था फास आउट हो चुगे अभी अभी तो यह 200 मिटर की रिश्षी जेगा रही है कि आम तो के लिए बहुत श केल प्रटोगता हैं शुरूर होती है और जैसे आपका दोड हो गया और कवड्टी हो गया को अधरी नंद में हमारे सपोर्ट टीचर है मिस्टर संदीप शर्मा उनके मात्हां से यह आजोईद होती रहती है और बारा का नाम सुवाम पांडे सुवाम पांडे सुवाम पांडे बालक का नाम है तो यह कब से कब तक मलब को अपने हाँ 200 मेटर की दौर में रीवाइन रस्टी में हुआ था इसका सेलेक्शन हुआ थ और उसी बेस से यह दुगई भूटान गया है 200 मेटर्स की रेज में उसने पार्टिशिपेट किया और उसने उसने फर्स रैंक प्राप्ति किया गोल्ड मेडल जीद करके विश्कुल का नाम उमाद उतिसमे थार्शकंडे स्कूल जितार एवार और उनकुमार के बारी प्र झाल जया झाल